नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। कहा जाता है कि झूठ के पैर ज्यादा लंबे नहीं होते और ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता है। टीएमसी नेता mahua moitra के लिए लाइनें बिल्कुल फिट बैठती हैं, क्योंकि पैसे लेकर अपने पद का गलत इस्तेमाल करने और संसद में सवाल पूछने के मामले में स्पीकर ने mahua moitra की संसद की सदस्यता को रद्द कर दिया है, जिससे पूरे विपक्ष की कमर टूट गई है। विपक्षी पार्टियों में हंगामा मच गया है कि अब क्या किया जाए, क्योंकि सिर्फ mahua moitra ही नहीं, अब बाकी नेताओं का नंबर भी लग सकता है और उन पर एक्शन हो सकता है, जिससे विपक्षी पार्टियां पूरी तरह से डरी हुई हैं। लेकिन अपने किए की सजा पाने के बाद mahua moitra अपनी गलती तक मानने से तैयार नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि संसद में ये पहली बार नहीं हुआ है सदस्यता को रद्द किया गया हो। इससे पहले भी एक साथ कई सांसदों की सदस्यता को खत्म कर दिया गया था। क्या है पूरा मामला और अब mahua moitra क्या करने वाली है, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे।
mahua moitra पर तगड़ा एक्शन, विपक्षी नेताओं की बढ़ी टेंशन, स्पीकर ने दिया महुआ को झटका। पहले भी हो चुका है सांसदों पर एक्शन।
Cash For Query मामले में टीएमसी सांसद mahua moitra की संसद सदस्यता चली गई। इसके बाद उनका पहला रिएक्शन भी सामने आ चुका है। उन्होंने कहा है, मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, मैंने अडानी का मुद्दा उठाया था और आगे भी उठाती रहूंगी। किसी भी उपहार की नकदी का कोई सबूत नहीं है। mahua moitra ने कहा कि निष्कासन की सिफारिश पूरी तरह से इस आधार पर है कि मैंने अपना पोर्टल लॉगिन साझा किया है। इसको नियंत्रित करने के लिए कोई भी नियम नहीं है। एथिक्स कमेटी के पास निष्कासित करने का कोई अधिकार नहीं है। ये बीजेपी के अंत की शुरुआत है। अगर मोदी सरकार ने सोचा है कि मुझे चुप कराकर अडानी मुद्दे को खत्म कर देंगे, तो बता दूं कि आपने जो जल्दबाजी और उचित प्रक्रिया का दुरुपयोग किया है वो दर्शाता है कि अडानी आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। आप एक महिला सांसद को किस हद तक परेशान करेंगे। इतना ही नहीं, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि आज बीजेपी का रवैया देखकर दुख हो रहा है। उन्होंने लोकतंत्र को कैसे धोखा दिया, महुआ को अपना पक्ष रखने की अनुमति नहीं दी, सरासर अन्याय हुआ है। वहीं केंद्रीय मंत्री सुभाष सरकार ने कहा कि एक दिन में mahua moitra पोर्टल दिल्ली, बैंगलोर, दुबई और अमेरिका से खुलता है। किसके लिए? एक कॉरपोरेट हाउस और एक व्यापारी के लिए। mahua moitra की संसद सदस्यता जाने का प्रस्ताव पारित होने के बाद विपक्षी सांसद संसद परिसर से वॉकआउट कर गए। एथिक्स कमेटी की रिपोर्ट को लेकर जैसे ही लोकसभा में रिपोर्ट पर चर्चा हुई, टीएमसी सांसद सुदीप बंदोपाध्याय ने अनुरोध किया कि mahua moitra को सदन के सामने अपना पक्ष रखने की अनुमति दी जाए।
संसद सदस्यता को लेकर स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि ये सदन समिति के निष्कर्ष को स्वीकार करता है कि सांसद mahua moitra का आचरण एक सांसद के रूप में अनैतिक और अशोभनीय था, इसीलिए उनका सांसद बना रहना उचित नहीं है। कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने कहा, जैसा कि अधीर रंजन ने कहा, अगर हमने इस रिपोर्ट का संज्ञान लेने के लिए तीन चार दिन का समय दिया होता और फिर सदन के सामने अपनी राय रखी होती तो आसमान नहीं गिर जाता, क्योंकि सदन एक बेहद संवेदनशील मामले पर फैसला लेने जा रहा है। इस मामले में बीएसपी सांसद दानिश अली ने कहा, कमेटी ने अपनी सिफारिश में हमारा भी जिक्र किया है। इसकी वजह है कि हम mahua moitra को न्याय दिलाना चाहते हैं। बता दें कि बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने mahua moitra पर पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने का आरोप लगाया था। दुबे ने सुप्रीम कोर्ट के वकील जय अनंत का पत्र दिखाया था। इसमें दावा किया गया था कि घूस का लेन देन महुआ और हीरानंदानी के बीच हुआ था। आरोप लगने के बाद महुआ ने बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे और जय अनंत को कानूनी नोटिस भेजा था। महुआ ने आरोप को बेबुनियाद बताया था।
अब क्या करेंगी mahua moitra?
Lok Sabha speaker Om Birla ने ध्वनिमत से ये प्रस्ताव पारित करके mahua moitra को संसद की सदस्यता से निष्कासित कर दिया। विपक्षी इसे लोकतंत्र की हत्या बता रहे हैं, तो वहीं बीजेपी आरोप लगा रही है कि सांसद mahua moitra ने विशेषाधिकार की धज्जियां उड़ाई। अब यहाँ सवाल उठता है कि सांसदी छिनने के बाद mahua moitra के पास क्या ऑप्शन है। संविधान के जानकारों की माने तो महुआ के पास अब पांच विकल्प बचे हैं। हालांकि इनसे उन्हें कितनी राहत मिलेगी इस पर कुछ भी कहना संभव नहीं है। पहला, वो चाहे तो फैसले की समीक्षा करने के लिए संसद से अनुरोध करें। हालांकि संसद के विवेक पर निर्भर करेगा कि वो इस पर पुनर्विचार करेगी या नहीं। दूसरा, मौलिक अधिकारों और प्राकृतिक न्याय के उल्लंघन के समिति मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट का रुख करे। तीसरे, फैसले को स्वीकार करे और चार महीने में फिर से चुनाव लड़े। आचार समिति के अधिकार क्षेत्र को ही चुनौती देना। महुआ ये तर्क दे सकती है कि आचार समिति ने अपने आदेश का उल्लंघन किया कि कार्यवाही अनियमित थी या द्वेष या पूर्वाग्रह के साथ आयोजित की गई थी। इसके अलावा वो ये भी तर्क दे सकती है कि इस मामले को विशेषाधिकार समिति को देखना चाहिए था, ना कि आचार समिति को। चल रहे मानहानि के मुकदमे के माध्यम से राहत, वो दिल्ली हाई कोर्ट के समक्ष पहले से ही दायर मानहानि के मुकदमे के माध्यम से राहत मांग सकती है। अगर मोइत्रा कई व्यक्तियों के खिलाफ मानहानि के मामले में ये साबित कर सकती है कि उनके खिलाफ लगाए गए आरोप निंदनीय, मनगढ़ंत या उसकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने वाले हैं, तो वो एथिक्स कमेटी के फैसले को उलटने की उम्मीद कर सकती है।
11 सांसद हो चुके हैं सस्पेंड।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने अपने फैसले में 18 साल पर पहले पूर्व लोकसभा अध्यक्ष सोमनाथ चटर्जी के उस फैसले का हवाला देते हुए अपना निर्णय सुनाया था। नोट फॉर क्वेरीज मामले में साल 2005 में पूर्व अध्यक्ष सोमनाथ चटर्जी ने इसी तरह के आरोप के मद्देनजर 11 सांसदों की सदस्यता रद्द कर दी थी। ओम बिरला ने कहा कि संसद में परंपरा महत्वपूर्ण होती है। उन्होंने अपने पूर्व अध्यक्ष सोमनाथ चटर्जी की तरफ से स्थापित परंपरा का पालन किया है। 18 साल पहले पूर्व लोकसभा अध्यक्ष सोमनाथ चटर्जी के फैसले की तुलना तत्कालीन विपक्ष के नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने मृत्यु दंड से की थी। उसी तरह से आज भी फैसले के बाद टीएमसी सुप्रीमो मायावती ने इसे बदले की कार्रवाई करार दिया। 18 साल पहले 2005 में मनमोहन सिंह के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार के पहले कार्यकाल के एक साल बाद डिजिटल पोर्टल कोबरा पोस्ट ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया था। इसमें ऑपरेशन दुर्योधन के तहत सांसदों को फंसाया गया था, जिन्होंने कथित तौर पर पैसे के बदले में एक कंपनी को बढ़ावा देने और सदन में सवाल पूछने की इच्छा दिखाई थी और फिर उन सांसदों ने संसद में सवाल भी पूछे थे। फुटेज के प्रसारण के उसी दिन मामले की जांच के लिए लोकसभा अध्यक्ष की तरफ से एक संसदीय समिति का गठन किया गया। समिति के निष्कर्षों के आधार पर तत्कालीन रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी ने 23 दिसंबर को एक प्रस्ताव पेश किया, जिसमें कहा गया कि 10 लोकसभा सांसदों का आचरण संसद के सदस्यों के लिए अनैतिक और अशोभनीय था। उन्हें लोकसभा की सदस्यता से निष्कासित किया जा सकता है। प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया था, लेकिन भाजपा ने इसका विरोध किया था और फिर विपक्ष के नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने निष्कासन की तुलना मृत्यु दंड से की थी। दूसरी तरफ राज्यसभा ने बाद में सांसद किरण सिंह के नेतृत्व वाली अपनी आचार समिति की तरफ से मामले की जांच के बाद लोढ़ा को भी निष्कासित कर दिया, जिसमें कहा गया था कि ये निर्णय सदन की ईमानदारी और गरिमा के उच्चतम स्तर को बनाए रखने के लिए लिया गया था। इसके बाद सांसदों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की और संसद के दोनों सदनों की तरफ से अपनाई गई प्रक्रिया पर सवाल उठाया और आरोप लगाया कि ये घोर अवैधता से ग्रस्त है। उन्होंने कहा कि जांच अनावश्यक जल्दबाजी की गई और ना तो निष्पक्ष और ना ही निष्पक्ष थी। 2007 में सर्वोच्च न्यायालय ने निष्कासन को बरकरार रखा था, जिसने राजा रामपाल रामपाल बनाम माननीय अध्यक्ष मामले में कहा था कि निष्कासन की शक्ति संसद के विशेषाधिकारियों और अनुमुक्तियों का हिस्सा थी। लेकिन 2009 में एक और मोड़ में दिल्ली पुलिस ने कोबरा पोस्ट के दो पत्रकारों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की और स्टिंग ऑपरेशन में बिचौलियों की भूमिका की जांच की। पत्रकारों ने अपने खिलाफ कार्यवाही को रद्द करने की मांग करते हुए उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया और आरोप लगाया कि पुलिस भ्रष्ट सांसदों को बचा रही है।
और इसके बजाय उन्हें फंसा रही है। एक साल बाद दिल्ली उच्च न्यायालय ने उनके खिलाफ आरोपों को खारिज कर दिया। अब mahua moitra भी चाहे तो ऑप्शन पर विचार कर सकती है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।